जय हिंद everyone, welcome to khunga academy. आज हम rimc का प्रीवियस ईयर का कुछ क्वेश्चंस करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है ये। <clears throat> देखो, सबसे पहले यहाँ पर दिया है नाइन बाय सेवन, तो ऑब्वियसली ये जो टर्म है ये नाइन और सेवन की ही कुछ ना कुछ पावर बन रही होंगी। तो आपने क्या करना है, ये आपकी शीट है इधर, और इधर आपने ये देखना है कि सिक्स फाइव सिक्स वन जो है ये नाइन की कितनी पावर है। नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, टू नाइन टू ज़ा एटीन, एट नाइन नाइन ज़ा एटी वन, और ये हमें पता है कि ये हमारा नाइन क्या क्यूब होता है, ठीक है। यानी सिक्स फाइव सिक्स वन क्या है, नाइन की पावर फोर, और टू फोर ज़ीरो वन भी ऑब्वियसली यहाँ नीचे सेवन दिया गया है तो सेवन का कुछ ना कुछ पावर रहेगी। तो यहाँ से ये भी आपकी क्या रहेगी, अंडरस्टूड है कि ये भी आपकी सेवन की पावर फोर ही रहेगी। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन थ्री, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट थ्री। अब ये हमें पता है कि ये सेवन का क्यूब होता है, ओके। तो यहाँ से अंडरस्टूड है कि नाइन बाय सेवन, सोल्यूशन क्या करेंगे, नाइन बाय सेवन, यहाँ पावर्स के बीच में ब्रैकेट लग गया तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन वाई माइनस में nine is equal to nine by seven raise to the power four. और हमने अपने रफ वर्क में शीट पे ये दिखा भी दिया कि ये पावर हमने कैसे ली है। बेस सेम होने पे पावर्स हमारी इक्वल हो जाती हैं, तो यहाँ से fifteen y is equal to four plus में नाइन, तो फोर प्लस में नाइन कितना हो गया, ये y is equal to thirteen upon fifteen. Fifteen क्या चला जाएगा, डिवाइड में चला जाएगा। तो इस तरह से आपने ये मल्टीप्लाई करना है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन वाई हो गया, ये नाइन हो गया, और ये हमारी पावर जो है नाइन बाई सेवन की पावर फोर हो जाती है, तो वाई की वैल्यू हमारे पास आ जाती है। चलिए नेक्स्ट है, find the least number which is a perfect square and is divisible by each of the numbers this. जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो हमने क्या करना है, सिक्सटीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर का हमने क्या करना है, एलसीएम लेना है। जैसे एलसीएम के फॉर्म में लेते हैं वैसे ही। टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू टेन ज़ा ट्वेंटी और ये ट्वेल्व, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर फाइव, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू और ये थ्री और ये फाइव।
यहाँ पे क्या आ गया, फाइव। अब वो क्या कह रहा है, find the least number which is a perfect square and divisible by all these number. इन सारे नंबर से डिविजिबल रहेगा तो यानी इनका एलसीएम निकालना है, लेकिन वो परफेक्ट स्क्वायर भी होना चाहिए। तो यहाँ आप देखेंगे कि जो पेयर बन रहा है वो क्या है, ये पेयर बन गया, ये पेयर बन गया। तो आपने अपनी तरफ से जो मल्टीप्लाई किया वो थ्री और फाइव से मल्टीप्लाई किया, यानी कि required number is, required number जो हमें नंबर चाहिए वो क्या है, two into two into two into two into three into five. ये तो गिवन है, ये पेयर गिवन है, हमने अपनी तरफ से थ्री से और फाइव से मल्टीप्लाई कर लिया। तो ये क्या आएगा, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, इसको ऐसे मल्टीप्लाई कर लूँ मैं, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव और सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव ज़ा एट्टी का जीरो, एट सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू और एट फोर्टी, और यहाँ पे थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो नाइन फोर ज़ा thirty six hundred is the required number, जो कि एक लीस्ट नंबर है, एक परफेक्ट स्क्वायर भी है और इन सारे नंबर्स से डिविजिबल भी है। Next is two bus tickets from city A to B, ठीक है, ए टू बी कितने टिकट हैं, दो टिकट हैं, and three tickets from A to C. यहाँ से कितनी है, यहाँ से टू टिकट्स हैं, यहाँ से थ्री टिकट्स हैं। Cost rupees seventy seven, two bus tickets from A to B and three bus tickets from A to C cost rupees seventy seven. यानी कितना हुआ ये, मान लो ए के बीच में एक टिकट का प्राइस एक्स रुपीज है तो टू टिकट्स का क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस में three y is equal to seventy seven. हमें एक इक्वेशन ये मिल गई। दूसरी इक्वेशन क्या है, but three tickets from city A to B, three tickets from city A to B and two tickets from city A to C that cost rupees seventy three. हमें दो लीनियर इक्वेशन मिल गई है, दो लीनियर इक्वेशन मिल गई, उसको कैसे सॉल्व करेंगे, हम लिखेंगे यहाँ पे वन, यहाँ टू, हम लिखेंगे multiply one by three and two by two. ठीक, जब हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे वन को, थ्री टू ज़ा six x, nine y is equal to seven three ज़ा ट्वेंटी वन, टू थ्री वन। इसको जब मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगी तो four y 146 एंड सब्ट्रैक्टिंग, इनको क्या करना है, अब सब्ट्रैक्ट करोगे साइन चेंज हो जाएगा, five y eleven six that is five और ट्वेल्व फोर माइनस करेंगे तो एट, तो y की वैल्यू आ गई सेवनटीन। Y की वैल्यू यहाँ क्या लिखोगे, पुट y in equation one. जब इक्वेशन वन में हम y put कर देंगे तो three into seventeen is equal to seventy seven, तो टू एक्स प्लस में सेवनटीन थ्री ज़ा fifty one equal to seventy seven, fifty one उस साइड जाके क्या हो जाएगा हमारा सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो यहाँ से हमारी टू एक्स की जो वैल्यू बनेगी वो क्या आ जाएगी, two x is equal to fifty one जब हम माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स और x की वैल्यू आ गई थर्टीन। तो ये x की वैल्यू भी आ गई और y की वैल्यू भी आ गई। तो what are the fares from city B to C from, कुछ मिस्टेक है इसमें, B to C from A, what are the fares from for cities B and C. अच्छा, B एंड C का फेयर बताना है, A से B और A से C का फेयर कितना है हमारा, एक टिकट का जो प्राइस है, A से B का जो प्राइस है वो है थर्टीन रुपीज़ और A से C का जो प्राइस है वो है हमारा सेवनटीन रुपीज़, यानी तेरह रुपये एक टिकट का प्राइस इसका और A से C का सेवनटीन रुपीज़ प्राइस आ गया हमारा सॉल्व करके। Next is divide the smallest number two six two two four four by the smallest number so that the quotient is a perfect cube. Perfect cube के लिए जो हमें नंबर दिया गया है, क्यूब भी चाहिए और divide the number this by the smallest number, किससे हम डिवाइड करें कि जो क्वोशेंट आए वो एक परफेक्ट क्यूब आए। तो टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर और टू टू ज़ा फोर, ये हम इसके फैक्टर्स बना लेंगे। थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री टू, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, टू थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। फिर ये हमें पता है कि ये किसका क्यूब है, ये नाइन का क्यूब है, ये हमारा नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, नाइन वन नाइन nine ज़ा नाइन्टी वन और ये ये क्यूब आ गया। ठीक है, परफेक्ट क्यूब के लिए यहाँ हमारे तीन तीन का जो पेयर बना, यहाँ पे एक तीन का पेयर बन गया। क्या कहता है, डिवाइड किससे करें, डिवाइड करने के केस में जो चीज़ें हमारी रह जाती हैं उनसे हम डिवाइड करेंगे। तो डिवाइड करने का केस जब आ गया तो डिवाइड किससे करेंगे, two into two into three into three, यानी कि नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स से जब हम इस नंबर को डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट जो आएगा वो हमारा परफेक्ट क्यूब आएगा।
Next, how many natural numbers lie between square of 89 and 100? ठीक है, 89 का स्क्वायर और 100 के स्क्वायर के बीच में बोल रहा है वो नंबर कितने लाई करेंगे। जब आपके पास इसका ये आ जाए कि 89 का स्क्वायर और 100 का स्क्वायर, तो 100 का स्क्वायर तो हमें पता है 1 2 3 4, 89 का स्क्वायर हम स्क्वायर के मेथड से, यहाँ शॉर्ट ट्रिक नहीं चलेंगे rimc में, rimc में आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें करके दिखानी पड़ेगी। नाइन नाइन एटी वन का वन एट, एट हंड्रेड वन, ये आ गया आपका seven nine two one, seven nine two one. अब हमें क्या करना है, हमें इसके बीच में जो नंबर्स हैं, इसने बोला है बिटवीन, लाई बिटवीन। जब भी बिटवीन का क्वेश्चन आ जाए तो आपने क्या लेना है, या तो इसको सब्ट्रैक्ट करके, सब्ट्रैक्ट करके जो वैल्यू आपको आई यहाँ पे 2079, उसमें से एक हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। अदरवाइज इसके बिटवीन में बोला है तो 7922 और यहाँ से जो नंबर लेंगे आप ये लेंगे, ठीक है, फोर ये आएगा नंबर, ठीक है। तो क्या करेंगे, 9999 में से 7922 सब्ट्रैक्ट करके आप उसमें एक ऐड कर देंगे, उसमें एक ऐड कर देंगे तो 2078 आपके पास नंबर्स हो जाएंगे, नेचुरल नंबर हो जाएंगे जो कि इसके बीच में लाई करते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि बिटवीन बोला है या फ्रॉम बोला है। फ्रॉम के केस में आप यही लेंगे, ठीक है, जब फ्रॉम बोला हो तो आप यही लेंगे और बिटवीन बोला हो तो आप इस तरह से नंबर लेंगे। ओके, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। Next is what sum of money will amount to rupees, यानी यहाँ आपको मिल गया अमाउंट। अमाउंट क्या है, 4235, time is three and half year, rate is 6% यानी सेवन बाय टू, ठीक। तो यहाँ क्या करेंगे हम, प्रिंसिपल को, let the principal is equal to x, x माना एस आई हमारा क्या आ गया, principal into rate into time upon 100।
टू थ्री ज़ा सिक्स, सेवन थ्री ज़ा twenty one, x upon hundred. ये हो गया एस आई। एस आई ये आ गया तो अमाउंट हमारा क्या आ जाएगा, S I plus principal. S I is twenty one x upon hundred और principal is x, that will be one twenty one x upon hundred. ये हमारा अमाउंट आ गया और गिवन अमाउंट कितना है, फोर टू थ्री फाइव। तो एक्स की वैल्यू के लिए into hundred upon one two one is equal to x. तो यहाँ से क्या आ जाएगा आपका प्रिंसिपल आ जाएगा। इलेवन पे ये पूरा जा रहा है और ये इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, इलेवन एट ज़ा एटी एट, इलेवन फाइव ज़ा और इलेवन थ्री ज़ा इलेवन फाइव ज़ा। तो ये आ गया, एक्स की वैल्यू आ गई थर्टी फाइव हंड्रेड, यानी प्रिंसिपल आ गया आपका थर्टी फाइव हंड्रेड। ये आपका था rimc के हिसाब से जो आपको सॉल्यूशन करना है, ठीक है। rms या sainik school में आपको क्या करना पड़ता है, आपको अगर प्रिंसिपल निकालना है तो अमाउंट इंटू हंड्रेड अपॉन क्या करोगे, हंड्रेड में क्या ऐड कर देंगे, रेट इंटू टाइम। ये डायरेक्ट इसका फॉर्मूला होता है। तो डायरेक्ट फॉर्मूला अमाउंट कितना दे रखा है, four two three five into hundred upon hundred, rate into time, rate is six into time is seven by two, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, ये आएगा four two three five into hundred upon seven three ज़ा twenty one, that is one twenty one. अगर आपको rimc में आपको सोल्यूशन करके दिखाना है तो आपको इस वे में करके दिखाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें rms में जो है इतना टाइम नहीं होता है कि हम पूरा सोल्यूशन लिखें, तो वहाँ हमारी ये शॉर्ट ट्रिक की अप्रोच चलेगी, जो ये फॉर्मूला है उसको हम अप्लाई करेंगे। और rimc में हर स्टेप को आपका मार्क्स मिल, हर स्टेप में मार्क्स कैलकुलेट होता है, तो आपने स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें करके दिखानी है। Next is a train moving with a speed of 90 kilometre per hour crosses the electric pole. Speed कितनी है? Speed is 90 kilometre per hour. अब हमें इसको चेंज करना है तो 1 kilometre per hour is equal to five by eighteen metre per second. तो यहाँ दिखाएंगे आप करके कि 90 kilometre per hour is equal to 90 into five by eighteen, यानी कि 25 मीटर पर सेकेंड। ये हो गई स्पीड आपकी।
टाइम दे रखा है 15 सेकेंड और हमें क्या बताना है, length, length of train. Length of train जब हम बताएंगे तो क्या करेंगे, स्पीड इनटू टाइम, यानी कि डिस्टेंस जो होता है वो लेंथ ऑफ ट्रेन होती है। That is distance is equal to length of train is equal to speed into time. Speed is 25 into 15, तो 375 metre is your answer. Solve करके हमने सारी वैल्यूज़ इसमें निकाल ली है। इस तरह से हमने वैल्यू पुट करनी है। सिंप्लीफाई, सिंप्लीफाई में हमें ये नज़र आ रहा है कि 4 की पावर एन तो सब में है, तो 4 की पावर एन कॉमन ले लिया, अंदर बचा 4 की पावर 2 माइनस 4, 4 की पावर एन कॉमन ले लिया, अंदर बचा 5 माइनस 1, तो 4 की पावर 4 की पावर एन से कैंसिल आउट, 4 4 ज़ा 16 माइनस 4 अपॉन 4 that is 12 upon 4 और 4 3 ज़ा 12। ठीक है, ये सिंप्लीफाई फॉर्म हो गई हमारी। सिंपल, इससे ज़्यादा हम कुछ भी इसमें कुछ सॉल्व नहीं कर सकते, इतने ही स्टेप्स बनेंगे, तो ये आपके फुल मार्क्स आपको इसी में मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये आपको दे रखा है कि एक्स वाई की वैल्यूज़ बताओ। हमें ये पता है कि हम क्या करेंगे, इसको एंगल 3 नाम, अ, 1 नाम दे देते हैं। Angle 1, angle 1 plus three x plus two x minus में 5, और ये जो एंगल है ये क्या है, पहले तो ये बताओ कि एंगल क्या है। Angle 1 is equal to 60 degree, क्योंकि ये आपको मेंशन करना है, क्योंकि ये क्या है, ये है alternate, alternate interior angle. Geometry में आपने जो अप्लाई किया वो हर चीज़ आपको लिख के दिखानी है। एंगल 1 60 डिग्री हो गया। अब ठीक है, अब क्या है, angle 1 plus three x plus two x minus में 5 is equal to 180 degree, क्योंकि because this is a linear pair. ठीक है, लीनियर पेयर। एंगल 1 कहाँ से आया, 60 डिग्री लिख दिया हमने, 3 और 2 फाइव एक्स माइनस में 5 is equal to 180 degree, five x is equal to <clears throat> ये 55 है, 60 माइनस 5 is 55, 55 वहाँ जाके जब सब्ट्रैक्ट करूँगी तो मैं कितना आ जाएगा ये 125, तो x की वैल्यू 25।
25 आ गई x की वैल्यू। अब यहाँ पे जो है ये वैल्यू हम ये अप्लाई कर सकते हैं कि इन ए बी सी, जैसे मैंने ये ले लिया, in triangle A B C, A B C में क्या होगा, three x, angle A is equal to three x is equal to three into twenty five that is seventy five, angle B is equal to sixty degree और angle C is equal to y is equal to two x minus में फाइव। ये जो y की वैल्यू है, ये y की वैल्यू क्या है हमारी, टू एक्स माइनस में फाइव हो जाएगी। क्यों है ये? क्योंकि interior, alternate interior angle, interior interior angle. तो यहाँ से क्या आ जाएगा, टू एक्स माइनस में फाइव, एक्स की वैल्यू हमें ट्वेंटी फाइव मिली है तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा fifty minus five that is forty five. तो x की वैल्यू आ गई हमारे पास ट्वेंटी फाइव और y की वैल्यू हमारे पास आ गई फोर्टी फाइव। ठीक है, तो ये इस तरह से आपने सारी वैल्यूज पुट करके अप्लाई करके सारे रिजल्ट्स हमने ये वैल्यू निकाल ली। Next is find the smallest number which when divided by this. ठीक है, स्मॉलेस्ट नंबर जब इनसे डिवाइड करें तो 25 minus twenty one equal to three, thirty six minus thirty three is equal to three and forty eight minus forty five is equal to three। ठीक है, in this case find LCM LCM of 24, 36 and 48। इनका जब हम एलसीएम निकालेंगे तो 24, 36, 48, 12 टू ज़ 24, ये आ गया हमारा टू वन ज़ा और three। LCM is LCM is equal to two, twelve two ज़ा twenty four, twenty four और थ्री टू ज़ा सिक्स, वन फोर्टी फोर। LCM one forty four आया, ठीक है, लेकिन एलसीएम 144 आया तो ये जो नंबर है सब में कॉमन है, सेम है, तो रिक्वायर्ड नंबर आपका क्या रहेगा, required number is equal to 144 minus three that is 141। यानी कि जब हम नंबर को माइनस कर देंगे 144 में से 3 माइनस करेंगे तो जो 144 नंबर है 24 से डिवाइड करने पे 21 देता है और 36 से डिवाइड करने पे आपको 33 देगा और 48 से डिवाइड करने पे आपको 45 देगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। हमें ये वैल्यू दे रखी है कि three x minus seven one upon y, ठीक है, और एक ये गिवन है, एक ये गिवन है और दूसरी इक्वेशन ये गिवन है। यहाँ से x plus में one upon y is equal to one, one upon y is equal to one minus में x, ये वन पॉइंट है, ये टू पॉइंट है, ठीक है। Put one upon y in first, यानी कि थ्री एक्स माइनस में सेवन, वन माइनस में एक्स, एक्स इधर आके प्लस का हो जाएगा और वन प्लस में सेवन, आठ, एक्स की वैल्यू फोर टू ज़ा एट, एक्स की वैल्यू आ गई हमारी और एक्स की value put x in second, one upon y is equal to one minus में टू that is minus में वन, तो y का रेसिप्रोकल कर देंगे तो भी आपका माइनस वन ही आएगा। तो x की भी वैल्यू आ गई और आपके यहाँ पर y की भी वैल्यू आ गई है। <clears throat> नेक्स्ट is twelve main, कैसे लिखेंगे इसको? ट्वेल्व मैन एंड मतलब plus five women can do a certain work in four days. जो हम एमडीएच का फॉर्मूला लगाते हैं वही लगाना है, बस इसमें चेंज क्या है, मैन प्लस में वुमेन, एक आदमी और एक औरत, one man, it is in twelve days. तो यहाँ से ट्वेल्व फोर ज़ा forty eight man, twenty women, twelve man, twelve women, mains एक तरफ वुमेन एक तरफ, तो forty eight man minus twelve man और ये कितना हो गया, टू मैन है, सॉरी यहाँ पर टू मैन, यहाँ पर है टू मैन, ये हो जाएगा फोर टू ज़ा एट मैन, ये गड़बड़ कर दी है मैंने, एट मैन, वुमेन एक तरफ, ट्वेंटी वुमेन में से जब ट्वेल्व वुमेन माइनस करेंगे और ट्वेल्व मैन में से जब एट मैन माइनस करेंगे तो eight women is equal to four man, यानी कि man is equal to two women. इतना हमने एमडीएच का जो मेथड था उससे हमने सॉल्व कर लिया कि एक आदमी दो औरतों के बराबर काम करता है, ठीक है। और यहाँ आपको क्या करोगे अब इक्वेशन का, वन मैन और one women can do it in twelve days, ठीक है। और एक मैन जो है टू वुमेन के बराबर है, तो ये कितना हो जाएगा, three women is equal to twelve days. तीन वुमेन जो है बारह दिन में काम करती है, तो एक वुमेन उस काम को कितने दिन में ख़त्म करेगी? एक वुमेन को ज़्यादा टाइम मिलेगा लगेगा, मतलब थर्टी सिक्स डेज।
एक वुमेन को 36 डेज लगेगा तो टू वुमेन को कम टाइम लगेगा, मतलब कि 18 डेज लगेगा। और टू वुमेन जो है यहाँ पे एक मैन जो है टू वुमेन के बराबर है, तो यहाँ हम एनालाइज कर सकते हैं कि one man can finish work in 18 days, 18 दिन में ये अपना काम खत्म कर देगा। Next is 4250 into three parts such that second part, second part is 80 by 100 of first part. तो सेकंड अपॉन फर्स्ट का जो रेशियो आ गया फोर अपॉन फाइव आ गया, ठीक है। और यहाँ पे गिवन है ratio between first and third, ये सेकंड रेशियो फर्स्ट आ गया आपका फोर रेशियो फाइव, और यहाँ से फर्स्ट और थर्ड का रेशियो आपका आ गया है फाइव रेशियो एट। तो हम इन तीनों का कॉमन रेशियो जब इस तरह से लिख देंगे तो ये आएगा four ratio five, five ratio eight, that is four ratio five ratio eight. तीनों का रेशियो आने के बाद ये फोर टू फाइव रुपीज़ को बांटना है। फर्स्ट का जो पार्ट होगा, फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट का जो पार्ट आएगा वो कितना आएगा, फोर अपॉन इनका सम सेवनटीन इंटू फोर टू फाइव zero, seventeen to ज़ा थर्टी फोर, फाइव ज़ीरो, तो ये आ जाएगा थाउजेंड। सेकंड बंदे का जो पार्ट है ये फोर है, ये सेकंड का पार्ट है, ये है फर्स्ट। फर्स्ट पर्सन का जो पार्ट आएगा वो कितना है, फाइव इंटू में टू फिफ्टी, तो वन टू फाइव ज़ीरो। और जो थर्ड पर्सन है उसको कितना मिलेगा, एट इंटू में टू फाइव ज़ीरो, टू थाउजेंड। तो तीनों लोगों के हमारे पास यहाँ क्या आ गया, तीनों लोगों का अलग अलग आ गया, किसको थाउजेंड रुपीज़ मिले, इसको वन टू फाइव ज़ीरो, इसको टू थाउजेंड, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पे आपकी वैल्यू जो है फोर्टीन्थ में, ये थोड़ी सी फिगर क्लियर नहीं है, यहाँ पे है y माइनस इलेवन, ये है x प्लस इलेवन वाई, ये है टू एक्स प्लस वाई और ये है x प्लस नाइनटीन। ये इस तरह से दे रखा है और हमें बताना है x और y की वैल्यू क्या है। जब हम ये देखेंगे कि ये पैरेलल है, A is parallel to BC, तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, x प्लस में इलेवन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे x प्लस नाइनटीन x plus eleven, two x plus में वाई, ये क्या हो जाएगा वन एट्टी, क्योंकि यहाँ लिख देंगे ये आपका रहेगा लीनियर पेयर। जब सबको ऐड किया तो ये हो गया फोर एक्स प्लस वाई, उन्नीस और ग्यारह थर्टी, थर्टी उधर जाके माइनस हो गया तो बन गया वन फिफ्टी। एक इक्वेशन हमें ये मिल गई, दूसरी इक्वेशन मिल गई फ्रॉम ट्राइंगल ए बी सी से, from triangle A B C angle A plus angle B plus angle C, eleven है यहाँ पे, बस यहाँ पे वाई नहीं है, ये सिर्फ इलेवन है। <clears throat> B plus C is equal to one eighty degree, यहाँ पे आप मेंशन कर देंगे क्योंकि एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल। तो ये कितना हो गया थ्री एक्स, ये कट गया, plus two y is equal to one eighty degree. तो सॉल्विंग वन एंड टू, यहाँ पे आप क्या कर देंगे, फर्स्ट इक्वेशन को हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आएगी eight x plus two y fifteen two two ज़ा थ्री हंड्रेड। जब हम इनको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये कैंसिल आउट हो गया, ये माइनस का five x is equal to, जब हम एटी वन एटी माइनस करेंगे तो वन ट्वेंटी डिग्री, माइनस से माइनस कैंसिल आउट, तो ये ट्वेंटी फोर, एक्स की वैल्यू आ गई हमारी ट्वेंटी फोर। एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे फर्स्ट में, put x in x in first, तो क्या है four into twenty four plus y is equal to one fifty, ninety six plus y is equal to one fifty, तो y की वैल्यू हो जाएगी वन फिफ्टी माइनस नाइन्टी सिक्स, तो ये आ गई आपकी फिफ्टी फोर डिग्री। ठीक है, तो इस तरह से आपने वैल्यूज़ को सॉल्व कर लिया। हाँ जी Apoorv Sahu, hello, good evening. चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये है A can fill an empty tank in six hour. ठीक है, ए जो है एम्प्टी टैंक को सिक्स आवर्स में भर सकता है। A is work of one hour कितना हो जाएगा ये वन बाई सिक्स, या A fill one hour in one by five six part, B fill B's one hour work is, कि वो कितना फिल करेगा, वन बाई एट, ठीक है। A and B together, A and B is together one hour work is one by six plus one by eight, twenty four, six four ज़ा ट्वेंटी फोर, एट थ्री ज़ा twenty four, that is seven by twenty four. ये हो गया जो उनका एक घंटे का काम है। फिर कहते हैं if both the pipes are opened and after two hours, तो work done in two hour, two hour कितना, एक आवर में सेवन बाई ट्वेंटी फोर, तो टू आवर में क्या हो जाएगा, seven by twenty four, that is seven by twelve. अब ये जो रिमेनिंग वर्क है, रिमेनिंग वर्क कौन कर रहा है, वो रिमेनिंग वर्क, रिमेनिंग वर्क पूरा वन होता है, वन माइनस में seven by twelve is five by twelve. Remaining work कौन कर रहा है, यानी फाइव बाई ट्वेल्व जो वर्क है वो कौन कर रहा है, वो कर रहा है बी, ठीक है। How much time will B take to fill the remaining tank, मतलब पूरे वन वन आवर में वो वन बाई एट पार्ट भर रहे हैं, मतलब one by eight part a tank fill in one hour, तो वन पार्ट फिल इन कितना, eight hour, one part fill in eight hour, तो कितना फिल करना है, फाइव बाई ट्वेल्व, या सीधा लिख देंगे हम one tank full tank fill in eight hour, तो फाइव बाई ट्वेल्व जो टैंक उसने फिल किया five by twelve, four two ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, दैट इज टेन बाई थ्री, ठीक है। ये तो था rimc का वर्क। और sainik school और इसके लिए जो हमारा military school होता है उसके लिए हम क्या करते हैं, ए कितना काम कर रहा है सिक्स, बी इज एट, हम दोनों का एलसीएम लेते हैं ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, कितना वर्क हो गया, सेवन वर्क हो गया। टू आवर तक बाद उनको बंद कर दिया तो कितना हो जाएगा, फोर्टीन वर्क हो जाएगा। फोर्टीन वर्क कौन कर देगा, ए और बी। जो बचा हुआ काम है वो बचेगा टेन, उसको कौन करेगा, बी, तो टेन बाई थ्री। ये तो तीन लाइनों का भी काम नहीं है, अगर सैनिक और rms की प्रिपरेशन करेंगे उसके लिए ये ट्रिक चलेगी। और rimc के लिए आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें करके दिखानी पड़ेंगी कि एक टैंक को फिल करने में एट आवर्स लगते हैं तो फाइव बाई ट्वेल्व टैंक को फिल करने में उसे कितना आवर्स लगेगा, मल्टीप्लाई बाय एट, ठीक है। Next is find the smallest number of five digit.
ये है smallest number of five digit that can be exactly divided by, exactly इससे डिवाइड हो जाए तो हम सबसे पहले निकालेंगे इसका एलसीएम। टेन सिक्स ज़ा सिक्सटी, टेन नाइन ज़ा टेन एट ज़ा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन एट, टू वन ज़ा टू, थ्री टू फोर ज़ा एट, यहाँ थ्री और फोर, तो कितना आ जाएगा ये फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू ज़ा twenty four, twenty four, four three ज़ा ट्वेल्व, सेवन ट्वेंटी। तो हम क्या करेंगे अब सेवन ट्वेंटी से इसको इसको डिवाइड कर देंगे। सेवन ट्वेंटी वन ज़ा seven twenty, two thirty, two thirty, फिर हम कैरी करेंगे यहाँ से ज़ीरो, थ्री पे जब हम जाएंगे तो ये ज़्यादा हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, ज़्यादा नहीं, थ्री पे ही जाएगा ये, ज़ीरो थ्री टू ज़ा सिक्स, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, वन फोर्टी, यानी कि सेवन ट्वेंटी में से वन फोर्टी सब्ट्रैक्ट करके जो वैल्यू आएगी यानी कि फाइव एटी, वो हम क्या कर देंगे वन, इसमें हम जो आपकी टेन थाउजेंड था उसमें हम फाइव एटी को ऐड कर देंगे, यानी one zero five eight zero is the required number which is exactly divisible by six. ठीक है, सिक्सटी, सॉरी सिक्सटी से डिवाइड होगा ये। सेवन ट्वेंटी में से जब हम फोर्टी को सब्ट्रैक्ट करेंगे इसका रिमाइंडर फाइव एटी, ठीक है, और ये क्या होगा, smallest number of five digit that can be exactly divisible by इस सिक्सटी। एक मिनट, what क्या मिस्टेक कर दिया हमने, फोर थ्री ज़ ट्वेल्व, तो सेवन ट्वेंटी, सेवन ट्वेंटी वन ज़ा सेवन ट्वेंटी, ओके यहाँ मिस्टेक कर दी है ये, वेट मिनट, ये छोटी सी मिस्टेक होगी। सेवन ट्वेंटी वन ज़ा seven twenty, eight nine two eighty, two eighty रहेगा ये, फोर पे ज़्यादा चला ये आएगा, ये आ जाएगा आपका ज़ीरो, तो ये आएगा सिक्स फोर्टी, यानी सेवन ट्वेंटी माइनस सिक्स फोर्टी जो वैल्यू बनेगी, सिक्स फोर्टी जब इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे हम तो ये आएगा एटी, यानी कि रिक्वायर्ड नंबर हमारा क्या रह जाएगा, required number is one ten thousand में हम एटी ऐड कर देंगे तो वन ज़ीरो ज़ीरो एट ज़ीरो ये आपकी वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, ओके। <clears throat> हाँ जी, क्या है ये अपूर्व साहू? चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। Next is a boat goes two point five, uh, twenty five kilometre down stream, ठीक है। Let speed of boat is equal to x, speed of stream is equal to y. आपने स्पीड ऑफ बोट मान ली, स्पीड ऑफ स्ट्रीम मान ली, ठीक है। 25 kilometre down stream, speed in down stream, down stream का मतलब है कि वो उसकी लहर के साथ ही चल रहा है, तो x प्लस में y किलोमीटर पर आवर हो जाएगी। स्पीड इन अपस्ट्रीम, अपस्ट्रीम आपने दिखा दी तो x माइनस में y, अपस्ट्रीम मतलब उसके ऑपोजिट चल रहा है तो उनकी स्पीड हमारी माइनस हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, स्पीड का जो फॉर्मूला होता है वो हमारा होता है distance 25 kilometre down stream, distance upon 25 kilometre है, distance upon time, that is 2.5। और अपस्ट्रीम में जो फॉर्मूला है कितना है, 12 किलोमीटर अपस्ट्रीम इन 3 आवर्स, तो ये तो आ गया 10 और ये आ गया 4। अब हम एडिंग ऐड कर देंगे, एडिंग तो 2x is equal to 14, यानी x is equal to 7। x को जब हम 7 पुट कर देंगे, putting x in x plus में y is equal to 10, तो x की वैल्यू 7, तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी 3। तो boat in still water, boat की तो हो गई x 7 kilometre per hour, stream की हो गई y 3 किलोमीटर पर आवर, हमारी दोनों वैल्यूज आ गई हैं। नेक्स्ट इज, ये तो सबको पता है कि ये लीनियर पेयर बन रहा है, इसमें तो कोई डिफिकल्ट नहीं है, ये बहुत इजी क्वेश्चन है। इज इक्वल टू 180, यहाँ मेंशन कर दोगे लीनियर पेयर। जो बहुत इजी क्वेश्चन है वो यूं नहीं है कि आपको बस निकाल दिया वैल्यू ऐसे ही कुछ रफ में करके, आपको सारी वैल्यूज प्रॉपर लिख के सॉल्व करके उनकी टर्म्स बता करके वो क्यों किया आपने वो लिखना पड़ेगा साथ साथ। तो four x plus twenty is equal to one eighty, तो four x is equal to one sixty, x is forty degree. तो ये आपका 5 लाइन का ये आंसर है, लेकिन आप प्रॉपर लिखेंगे कि यहाँ क्या लिखोगे, angle L O P plus angle P O M is equal to 180 degree, linear pair, या लिखोगे कि इसको angle L O P is given three x plus में 15। तो हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप आपको लिखनी है।
हाँ जी, ये आ गया है आपका question Apoorv Sahu. A train covers a distance between two stations A and B in 2 hour. If the speed of the train reduced by, तो आप डिस्टेंस मान लो, लेट हम क्या मान लेंगे distance, let let distance between A and B is equal to x kilometre. हमने डिस्टेंस मान लिया, स्पीड मान लिया आपने, स्पीड is अच्छा आपको क्या करना है, A and B in two hours. If the speed of the train, speed मान लो y kilometre per hour है, ठीक है, जब y kilometre per hour है आपकी स्पीड, तो A से B जाने में उसे दो घंटा लगता है, ठीक है, यानी डिस्टेंस क्या हो जाएगा, डिस्टेंस हो जाएगा speed into time, speed is y into time is two, ये आ गया डिस्टेंस, ठीक है। दूस, दूसरी बार क्या कहा जाता है, if the speed of the train is reduced by six kilometre per hour, अब रिड्यूस कर दी जब सिक्स किलोमीटर पर आवर, तो सेम डिस्टेंस, ठीक है, जो ये टू वाई का डिस्टेंस है, वो टू वाई का जो डिस्टेंस है वो ये कवर करता है थ्री आवर में, तो दोनों को हमने इक्वल रख दिया। यहाँ से क्या आ जाएगा, two y is equal to three y minus eighteen, y की वैल्यू क्या आ जाएगी एटीन, यानी कि क्या आ गया आपका y, speed आ गई आपकी एटीन। जब स्पीड एटीन आ गई तो यहाँ वैल्यू पुट करने से डिस्टेंस क्या आ जाएगा टू वाई, टू वाई मतलब two into eighteen that is eighteen to ज़ा थर्टी सिक्स किलोमीटर, और ये y आपका क्या आ गया speed eighteen kilometre per hour. Hope this is clear to you, ठीक है, तो आपने हर चीज स्टेप बाय स्टेप करके दिखा दिया है। A copper wire when bent in the form of a square encloses, यहाँ क्या आ गया area of square 121, therefore side, side क्या हो गई 11, पेरीमीटर क्या हो गया 4 into eleven is equal to forty four. अब ये जो पेरीमीटर है, अब ये जो स्क्वायर है, इस स्क्वायर को उसने सर्कल की फॉर्म में बना दिया, यानी कि सर्कमफ्रेंस सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल जो आएगा आपका वो क्या आएगा, 44 आएगा। यहाँ लिख दीजिए आप, circumference of circle is equal to perimeter of square. आप लिख के दिखा दीजिए इसको कि हमें पता है ये हमने कहाँ से निकाला है। टू सर्कमफ्रेंस होता है two pi r, two into twenty two by seven into में r is equal to forty four. सब सॉल्व करके आर आ गया seven. Now area of circle, circle is equal to pi r square. तो pi is twenty two by seven, r is seven into seven, that is one fifty four centimetre है। तो आपको यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर लिखना पड़ेगा, यहाँ पे सेंटीमीटर लिखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप लिखेंगे नहीं तो इसका भी आपका मार्क्स कट जाएगा। ये यूनिट आपको लिखनी ज़रूरी है, ठीक है। चलिए next question is this. Rahim sold Rahim sold two of his buffaloes, selling price क्या लिखेंगे, सेलिंग प्राइस ऑफ बफेलो, एक बफेलो है तो उसका हो गया ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज, ठीक है। When gain is equal to five percent तो सीपी क्या हो जाएगा, SP into hundred upon hundred plus gain percent. SP is twenty thousand into hundred upon gain is one hundred five, ठीक है। तो ये आपका आ गया सीपी। अब फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फोर, एक दो तीन, ये वैल्यू आपने रख दी ऐसे, ठीक है। अब है आगे क्या लिखेंगे, when loss percent is equal to ten, तो सीपी क्या आ जाएगा, twenty thousand into hundred upon ninety, zero से zero cancel out, that is twenty upon ये नाइन, ठीक है। अब आपको क्या फाइंड आउट गेन और लॉस, टोटल गेन और लॉस। तो selling price of one buffalo is twenty thousand, तो टोटल सेलिंग पहले कॉस्ट प्राइस निकाल लेते हैं। टोटल टोटल कितना हो गया, upon twenty one plus upon nine. इनका एलसीएम वगैरह लेकर के जब हम यहाँ मैं रब कर देती हूँ क्योंकि आपको इधर सॉल्व करके दिखाना पड़ेगा। कितना आएगा, सीपी क्या आ जाएगा ट्वेंटी वन, और इसका जो आएगा एलसीएम ये आएगा आपका ट्वेंटी वन और नाइन का एलसीएम is sixty three, sixty three आएगा। तो ये आ जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व माइनस नाइन सेवन ज़ा सेवन टू ज़ा सॉरी प्लस सेवन टू ज़ा फोर्टीन। ये आपका वैल्यू जो आ गई, ये आ गई twenty six upon sixty three. ये टोटल सीपी आ गया, कॉस्ट प्राइस आ गया। और टोटल एसपी सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा, फोर्टी थाउजेंड। ठीक है, फोर्टी थाउजेंड। प्रॉफिट है कि लॉस है, इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम सिक्सटी थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं ताकि हमारा डिनोमिनेटर सेम बन जाए। जब मैं सिक्सटी थ्री से मल्टीप्लाई करूंगी तो ये वैल्यू मेरी बनेगी <clears throat> आपका two five two upon sixty three. तो सेलिंग प्राइस कम है, कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। और लॉस कितना होगा, जब हम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे कि डिवाइड में सिक्सटी थ्री और टू फाइव टू जब इसमें से सब्ट्रैक्ट होगा आ, तो ये आ जाएगा आपका एटी थाउजेंड, क्या eighty thousand upon sixty three, मतलब ये आपका क्या आ जाएगा, लॉस आ जाएगा, total loss. Next is the price of a machine depreciate at ten percent every year if the present value of the machine, ये प्रेजेंट वैल्यू है, ठीक है, what will be the value after three years. तो यानी यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला लग जाएगा कि दस साल कम हो जाती है हर साल, तो तीन साल बाद उसकी वैल्यू बताइए। तो कितना आ जाएगा ये, टेन से टेन कैंसिल आउट, क्या आएगा ये eleven upon ten raise to the power three. तो इसकी जब हम वैल्यू सॉल्व करेंगे one three three one upon ten thousand power three है, ये वैल्यू कट जाएगी, यहाँ पे बन गया one three three one zero. अच्छा डेप्रिशिएट हो रही है तो माइनस होगा, यहाँ पे डेप्रिशिएट हो रही है मतलब कम हो रही है, तो उसका जो है वैल्यू आपकी कम होएगी यहाँ पे पावर थ्री। ये कितना आ जाएगा nine upon ten raise to the power three, ये आएगा seven two nine upon three zero से three zero cancel out, that is seven two nine zero zero. तो तीन साल बाद जो वैल्यू घट के बच गई वो है seven thousand seventy two thousand nine hundred.
Next is A can piece do a piece of work in 25 days. ठीक है, A can do a piece of work in 25 days. A's one day work 1 by 25, B's one day work is equal to 1 by 20. They work together. A and B's one day work कितना हो जाएगा ये 1 upon 25 plus 1 upon 20, that is 100. तो ये आपका कितना आ जाएगा जब सॉल्व करके आएगा, A and B is one day work is equal to 9 upon 100. ठीक है, then A goes away work for, यहाँ पे मेंशन नहीं है, they work together for how many days, यहाँ ये मिस्टेक है कुछ कि कितने दिनों तक काम किया उन्होंने, ये लिखा नहीं हुआ, मेंशन नहीं किया हुआ, यहाँ ये मेंशन नहीं है कि उन्होंने कितने दिन तक काम किया। तो मैं यहाँ ऐसे ही कुछ मान लेती हूँ, लाइक उन्होंने 5 डेज तक काम किया है। ठीक है, they work together for 5 days, 5 days तक काम किया कि एक का 1 डे का काम है तो 5 डे का काम क्या हो जाएगा, नाइन फाइव ज़ा forty five upon hundred. In how many days will be finish the remaining work, तो रिमेनिंग वर्क क्या हो जाएगा, रिमेनिंग वर्क हमेशा 1 में से सब्ट्रैक्ट करते हैं forty five upon hundred, that is 55 upon hundred. ठीक है, रिमेनिंग वर्क है ये। In how many days will be finish the remaining work, ठीक है, वन वर्क को ख़त्म करने में कौन बी कितने दिन लगा रहा है, 20 डेज लगा रहा है। 55 अपॉन 100 वर्क को फिनिश करने में बी कितना टाइम लगेगा, 20 into fifty five upon hundred, that is two five ten, that is 11 days. तो उसको कितना टाइम लगेगा, 11 डेज लगेंगे। यही क्वेश्चन अगर RMS में होता आपका तो हम कैसे सॉल्व करते, 3 लाइन का क्वेश्चन है कि ए 25 डेज में, B 20 days, LCM is 100 और बी ये डिवाइड करना है हमें एलसीएम लेके, जो वैल्यू 25 फोर ज़ा हंड्रेड होता है, 25 ज़ा। अब इन्होंने 5 डेज तक काम किया, 5 और 4 9 वर्क हो गया, 5 डेज तक काम किया तो 45 काम हो गया। अब 100 होता है टोटल वर्क, 100 में से 45 गया तो 55, 55 को कौन कर रहा है, बी कर रहा है, तो 1 डे का काम क्या है, 5, तो इट विल बी 11 डेज। ठीक है, तो ये आपने क्वेश्चन RIMC के प्रीवियस ईयर के किए हैं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, जय हिंद।